अगर आपको पता चले कि आपके फादर जो आपसे बहुत पैर करते हैं वो एक किड्नावर और एक मर्डरर है तो आप क्या करोगे इसी इंटरस्टिंग एक कंसेप्ट के साथ आज की मूवी आती है आज की मूवी का नाम है Blood and Ties यह एक कोरियन मूवी है एक रियल से इंसिडेंट को लेकर उसका एक फिक्शनल रूप इस मूवी में दिखाया कया है तो चले इस मूवी को एस्प्रेंट करना स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारी में कारेटर जिसका नाम है देउन यह हमें ऑस्पिटल बेड बर दिखती है यह अनकॉंशेस है और अपने पिता की यादे उसे आ रही है बच्पन से इसके फादर इसे बहुत प्यार करते थे एक बास कुल में फादर इसे लेने के लिए आये पर यह कही दिख नहीं रही थी फादर बहुत ही चिंदिद हो गए थे जब देउन उन्हें दिखी तो इसे गले लगा लिया था फादर ने कहा था कि कही भी मुझे छोड़ कर मत जाना मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकूंगा देउन को भी यह पता था और छोटी देउन बोली थी कि मैं तुम्हारा दिल हूँ अब यह फादर और डॉटर बाते करते करते घर आते हैं फादर देउन को लिखने के लिए डिफिकल्ट वर्ड्स देते हैं आज देउन को फादर एक एड्रेस देते हैं यह एड्रेस देउन सही से लिख नहीं पाती है फादर कहते हैं कि तुम बहुत ही जल्दी गिव अप कर देती हो यह बहुत ही बुरी चीज है जब तक सब कुछ खतम नहीं हो जाता तब तक तुम्हें give up नहीं करना है यहाँ घर में मैं father और daughter की फोटो दिखती है जहाँ पर लिखा होता है कि daddy मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ यह सवा में देवन का बच्चपन दिखाया गया है अब वो बड़ी हो चुकी है इसके बाद हम देखते है कि दिवन अपने friends के साथ एक cafe में hangout कर रही होती है यहाँ पर डिवी पर एक news चल रही होती है यह जो news है एक kidnapper और murderer के बारे में है 15 साल पहले एक आदमी ने एक बच्चे को kidnapp कर लिया था जिस बच्चे को kidnapp किया था उसके फादर से बहुत सारे पैसे लिये थे और उसके बाद भी उस छोटे लड़के को मार डाला था यह जो case है इसका अब statue of limitation आने वाला है इसका मतलब है अब पुलिस जादा इसमें investigation नहीं कर सकते क्योंकि इस case को अब 15 साल हो चुके है अब पुलिस को इस investigation रॉक करनी पड़ेगी देवन की friends को इस सही नहीं लगता यह जब देवन से बुचते है तो देवन भी कहती है इन जैसे लोगों को मार डालना चाहिए कोरिया में किसी को भी फासी नहीं हुई है तो इन लगता है कि इन जैसे लोगों को फासी होनी चाहिए यहाँ पर देवन अपने friends के साथ बाते कर रहे होती है तब ही देवन के फादर वहा जाते इनकी financial situation उतनी अच्छी नहीं है तो देवन के फादर जिनका नाम होता है सुनमन सुनमन हमेशा काम करते रहते है यहाँ भी इस रेश्वार में वो काम ही कर रहे होते है देवन फिर अवने friends को उन से मिलाती है देवन का boyfriend ने जो पुलिस की entrance exam देने वाला है अमने फादर से वो से मिलाती है देवन का boyfriend कहता है कि आप कोई भी worry मत करना मैं हमेशा देवन का खैल रखूंगा फादर कहते है कि नहीं मैं ही रखने वाला हूँ यह इसे बहुत weird लगता है पर फादर फिर हसने लग जाते है वो कहते है कि मैं सिर्फ मजाग कर रहा था देवन के फादर को बहुत काम करना पड़ता है यह उसे बहुत ही बुरा लगता है देवन का एजूकेशन खतम हो चुका है और उसने इंट्रांस एजाम दी है उसे जनरलिस्स बनना है उसका इंटर्विव भी आच्छा गया था तो इसका आज रिजर्ड लगने वाला है सुनमन और देवन दोनों गाड़ी में बैठते है और इस इंटर्विव का रिजर्ड देखते है यहाँ पर इंटर्विव में देवन फिर से फेल हो जाती है देवन फिर जिसने इंटर्विव लिया था उनकी कमपनी को कॉल लगा थी है ये इंटर्वी में क्यों फेल हुई इसका रिजन उसे नहीं मिलता ये बहुती गुस्से में होती है सुनमन को लगता है कि उनकी financial situation खराब है इसी वज़े से देवन को उसने लिया नहीं होगा देवन थोड़ा सा नाराज होती है पर वो अभी और भी ज़्यादा होप फूल हो इस बार भी अपने फादर को cheer up करने के लिए वो result में उन्हें लेकर आती है इस बार भी फादर जीच जाते है देवन अगर इंटरू में पास हो जाती है तो उसके फादर रहे नहीं पाते है देवन की उन्हें आदत हो चुकी है क्योंकि हमेशा से वो देवन का खैल ही रख पर इस movie के last में actual किर्णाइपर का voice होता है इसमें बताया जाता है कि अगर आपको यह पता होगा कि यह voice किसका है तो प्लीज आप पुलिस को contact कीजिएगा अब यहाँ जो ठेटर में movie चल रही है इसका भी explanation मेरी चानल पर available है इसकी link में description और i button पर दे दूंगा आप वो जा करे है उसके बात क्या हुआ होगा इसका fictional group इन्होंने लिया है फिर से हम explanation के और बढ़ते है अब देवन फिर से murderer का voice सुनती है इस clip में बोला गया होता है कि कभी give up नहीं करना चाहिए जब तक सब कुछ खतम नहीं हो जाता तब तक कुछ भी खतम नहीं है देवन को अब realize हो इसके friends discuss करते है इसके friends को लगता है कि voice उन्होंने सुनी है देवन की friend कहती है कि यह तो तुम्हेरे father जैसी voice थी देवन उसे डाटती है और कहती है यह क्या कुछ भी बोल रही हो इसकी friend भी इसे apologize करती है और यहाँ से चले जाते है रात में देवन इंटरनेट से फिर से recording नि उटती है जब सुबहा होती है तो father ने बहुत सारा खाना इसके लिए बनाया होता है पर आज इसका कुछ भी खाने का मोन नहीं होता देवन की friend ने जिसने कहा था कि उसके father की आवास्ती उसके साथ वो रेस्टॉर्ण में आती है इसकी friend कहती है यह बहुत ही sorry हूँ मुझे कुछ भी कहना नहीं चाहिए था तुम्हारे father तुम्हारा बहुत ही care करते है यह कभी वो कर नहीं पाएंगे यह friend कहती है कि जब मुझे पता चला था कि मेरे father का affair है तभी मुझे बहुत बुरा लगा था यह अजीब अजीब चीज़े करने लग गये थी देवन भी यह सब स पॉन फिल्म डाउनलोड्स की होती है यह उसे दिखती है देवन को यह friends मिल चुकी है यह father देख लेते है फादर मना कर देते है कि यह merit थी ही नहीं जब हमने बाए किया होगा तब यह आ चुकी होंगी देवन जब उने friend को यह कहती है तो यह दोनों पहुत हस्ती है देवन क यह उसे बहुत ही suspicious लगता है और अब father का पीछाओ करने लग जाती है यह father की पीछे जाती है तब उसे पता चलता है कि एक amir घर पर उसके father काम करते है यह weekends पर जाकर सब साफ सफ़ए करकर आते है रात में देवन दीखती है कि उसके father club के बाहर काम कर रहे है एक amir लड़की वहा थी है जो drive करना चाहती है पर यह बहुत ही drunk है तो father इसे मना करते है कि तुम्हें drive नहीं करने चाहिए यह लड़की मानती नहीं इन दोनों में जगडा हो जाता है और लड़की father को मारने वाले होती है तब ही देवन वहाँ पहुच जाती है देवन इसे रोक लेती है औ जेल में डाल दो पर उसे भी घर बेज़ देते है देवन को अपने फादर के लिए बहुत ही बुरा लगता है और यह दोनों अब घर आ जाते है नेक सुबह हम देखते हैं कि देवन अपने फादर की मॉलिश कर रही होती है यह कहती है कि आपके बाल सफेत हो चुके है तुम ही खा जाती हो एक्च्वल में सही भी होता है देवन से फादर बहुत प्यार करते है और उसे पूरी अटेंशन मिलनी चाहिए इसलिए कभी भी उन्हेंने शादी नहीं गी होती अब मुवे में और एक क्यारक्टर इंट्रूस होता है इसका नाम है शीन शीन इन पर न इस लेटर में ब्लैक मेल कर रहा होता है इसके बाद वो फादर को भी कॉल लगाता है यह फादर को कहते हैं कि अब मैं कोरिया आच चुका हूं मैं हमेशा अब यही रहने वाला हूं यह पैसों की डिमान करता है केता है कि मेरी सिस्टर अब बीमार है उसे कैंसर है इस पर एक्चुल में ऐसा नहीं है देवन की मदर जिन्दा है और शीन की सिस्टर ही उसकी मदर है रात में फिर से देवन को शीन का कॉल आता है फादर अब उसे कहते हैं कि जरा वेट करो तो मैं सब पैसे में दे दूंगा अब थोड़े दिन हो जाते हैं पर फिर भी वो उसे मदर की फोटो वहां लगा ही होती है शीन जब यह सब देखता है सब खाना वेगरा वो गिरा देता है वो कहता है यह क्या चल रहा है शीन कहता है तुम्हारे फादर को गिल्टी में सो सो रहा है इसलिए यह सब वो कर रहे है फादर शीन को कहते है कि बाहर जाकर हम बात करते यहां फादर जोर से ईसे जापट लगाते है। उसे कहते है कि तुम ये सब करने के लिए मर सकते हो। शीन बोलता है कि तुम कहते हो इस अब कुछ खतं नहीं हो जाता। तब तक कुछ भी खतं नहीं हुआ है, कभी इव चल करना चाहिए। यह किकर वहाँ से चला है। रात में देवन सो नहीं पाती है फादर के सब ड्रॉवस वगरा चेक करने लग जाती है इसी ड्रॉवस में उसे एक रिसिप्ट मिलती है यह एक हॉस्पिटल की रिसिप्ट है और यहाँ हस्बन और वाइफ का नाम लिखा गया है यह ना वह पहचान नहीं पाती है इसके बाद हम देखते है कि फादर फिर से शीन को मिलने के लिए आया है शीन को कह रहे होते है कि सब कुछ पैसे में तुमें दे दूँगा थोड़े से पैसे वो शीन को दे देते है इसके बाद हम देखते है कि देवन को वो नाम तो मिले है पर उन नाम का करना क्या है यह उसे मालूप नहीं होता उसके फ्रेंड का कोई फ्रेंड होगा जो पुलीस की इंडरांस में पास हो गया होगा तो उसे इंफर्मेशन निकाल सकता है कि दो नाम किसके है तो अपने बॉइफरेंड से अब वो हेल्प लेती है उसका बॉइफरेंड भी यह करने के लिए मान जाता है अपने फ्रेंड से हेल्प लेता है यह सब इंफर्मेशन निकलवाने के लिए रात में देवन के बॉइफरेंड को इंफर्मेशन मिल जाती है यो आदमी और वो औरत कौन था बॉइफरेंड का फ्रेंड बहुत ही परिशान है मुवी के आज आने के बाद मीडिया से बहुत ही प्रेशर बढ़ चुका है इस केस को पुलिस को जल्दी से सौल करना है पर यह कर नहीं पा रहे है इसके बाद हम देखते हैं कि बॉइफरेंड देवन के पास आजाता है देवन को कहता है कि जिस आदमी का तुमने मुझे नाम दिया था वो 1995 से एक्टिव नहीं है उसके पहले रॉबरी वेगरा इस तरह की चीज़ें उसनी की थी 1985 में ही अबडक्शन और मर्डर यह सब हुआ था वो आफरेंड केता है कि इस तरह के लोग कभी भी सुदर्थ नहीं इसने शायद कुछ नया नाम ले लिया होगा देवन को धक्का लगता है क्योंकि इससे समझता है कि उसके फादर ही हो सकते है दूसरा नाम फिर औरत का होता है यह देवन पहचान दिये यह उसकी मदर का ही नाम है वो आफरेंड केता है कि इस औरत का कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है यह औरत अभी भी जिन्दा है देवन को अब शौक लगता है कि यह कैसे हो सकता है उसकी मदर अभी भी जिन्दा है और उसका एड्रेस भी उसे मिल चुका है यह रात में ही अपनी मदर से मिलने के लिए निकलती है यह मदर की घर तक पोचती है पर वहाँ कोई भी नहीं होता यह रात बर वही रुकती है और सुबा पर उसे शिन वहाँ से पहार आता हुआ दिखता है यह शिन का पीछा करने लग जाते है यह आगे चल गर शिन को स्पाट नहीं कर पाते है पर शिन आगे से आता है और इनकी गाड़ी का काच अपने हेलमेट से तोड़ देता है देवन उसे कह देती है कि उसे अपनी मदर के बारें पता है शिन को बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि अब उसे पैसे नहीं मिल पाएंगे देवन को अपनी मदर से मिलना है वो हॉस्पिटल में जाती है पर उसकी मदर बेड़ पर होती है उसे कुछ भी बात नहीं कर सकती डेउन अब शिन से बात करती है वो कहती है कि और एक चीज़ है जो मैं तुमसे पूछना चाहती हो वो फिर मर्डरर की रेकॉर्डिंग शिन को सुनाती है शिन को मालूम नहीं होता कि फादर मर्डरर है पर अब उसे फिर से खुशी होती है या वो फिर से उसे ब्लैक मेल कर पाएगा रात बर शीन घर पर नहीं आई थी तो फादर बहुती वरिड हो चुके थे शीन ने फादर को ऑस्पिटल में बुला लिया होता है फादर शीन के बास आते हैं और कहते हैं यू चलो घर चलो मैं सब एक्स्पेन करूँगा फादर केते हैं कि तुम्हारी मदर ने तुम्हें छोड़ दिया था मैं कैसे तुम्हें ये सब बाते कह सकता था रात में घर पर जब होते हैं तो फादर केते हैं कि मैं तुम्हें इन सब से दूर रखना चाहता था शीन फिर अपने फादर को अंदर बुलाती है उन्हें recording सुनाती है वो बुछती है कि मुझे अब सच सच बताओ कि तुम murderer हो या नहीं हो फादर कहती है कि कुछ भी मत बोलो मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है जो मैं हमेशा बोलता हो कभी भी give up नहीं करना चाहिए ये एक famous quote है इसलिए मैं बोलता था शीन इस पर believe कर लेती है शीन कहती है कि मैं sorry हूँ मुझे पता था कि आप murderer नहीं हो सकते है नेक सिन में हमें दिखता है शीन अपने boyfriend के साथ होती है उसे उसकी बच्पन की story सुनाती है ये कहती ही कि जब मैं छोटी थी तो कुछ बच्चे मुझे बहुत ही तंग करते थे एक दिन मैंने उसे बहुत मारा था फादरों को स्कूल में बुलाया गया मैंने फादर को कहा कि मैंने किया ही नहीं है फादर ने भी मुझे पर believe कर लिया था वो मुझे से बहुत प्यार करते थे मैंने उन्हें कहा था कभी भी मेरे स्कूल मत आना और उसके बाद वो कभी भी नहीं आये देउन अब रोने लग जाती है क्योंकि उसे अभी भी लगता है उसके फादर मर्डर हो सकते है देउन फिर निउस पर सुनती है कि जिस लड़के को मारा गया था उसके फादर डॉक्टर है जिस हॉस्पिटर की रिसिप देउन को मिली थी वो इस रिसिप पर भी इसी डॉक्टर का नाम था तो इन डॉक्टर के पास वो अब मिलने के लिए आ जाती है वो अपनी मदर के बारे में डॉक्टर से पूछती है डॉक्टर के थे एक तुम्हारे मदर और फादर एक बेबी के लिए बहुत ही ट्राइक कर रहे थे डॉक्टर देउन को देखकर अब खुश है अब डॉक्टर के बेटिक इंसिटन के बारे में देवन बात करने लग जाती है देवन पुछती है कि जो वोईस था इसके आलावा तुम्हारे पास कुछ सबूत है किन्यापर ने विटन नोड्स दिये थे ये नोड्स डॉक्टर देवन को दिखाता है इस नोड्स पर एक एड्रेस है देवन को याद आता है कि उसके फादर ने उसे एक एड्रेस लिखने के लिए बोला था ये वही एड्रेस है देवन वहाँ से जल्दी से चली जाती है इसे बहुत ही शौकिंग लगता है ये फिर घर पर आती है जो एड्रेस जो हैंड्रेटिंग उसके पास है वो अपने बच्पन की हैंड्रेटिंग से मैच करती है और ये पुरी तरीके से मैच कर रही है अब अपने फादर को एक अन्फरंट करती है उसके फादर इन सब को मना कर देते है कहते हैं कि किसी की भी handwriting हो सकती है देवन को सिर्फ सत जानना है और उसके फादर अभी भी मना ही कर रहे है अब इसके बाद हमें पुलिस की investigation दिखती है देवन ने अपने friend को दो नामों का पता निकालनी लिका था जब boyfriend ने पता निकाला तो पुलिस station में उनके system में यह flag हो चुका था पुलिस के boss को जब यह पता चला तब और भी investigation हुई पुलिस को भी पता है कि father और doctor इन दोनों में connection है तो अब father एक prime suspect बन जाते है पुलिस रात में घर आती है और दरवाजा खटखटाती है देउन अपने father को confront करी रही थी पर वो अब छूप जाती है पुलिस का पीछा करते करते doctor भी वहाँ पहुच जाते जिनका बेटा किड़ना भुआ था यह सिर्फ देउन के father की आवाज सुनना चाते है देउन के father जब बोलने लग जाते है तब इस doctor को 100% confirm हो जाता है कि यही murderer है यह उस पर जबब पढ़ते है और बहुत मारने लग जाते है पुलिस फिर इन्हें रोकते है मारते मारते father भेहोस हो चुके थे इन्हें hospital में ले जाया जाता है हॉस्पिटल में father unconscious है और इन्हें फिर से conscience में आने के लिए 2-3 दिन लग सकते है डॉक्टर डिडेक्टू से बुछते है कि क्या अब ये case खतम हो जाएगा डिडेक्टू कहते है कि conscious में आने के बाद हम देउन के father को वह इस sample निकालने के लिए बोलेंगे अब 15 साल हो चुके है तो ये sample match करना बहुत ही difficult हो सकता है डॉक्टर को बहुत ही बुरा लगता है पुलिस अब देउन के घर की सब चान पिन करने लग जाते है देउन के बाद सबूत है उसकी handwriting वो पुलिस से चुपा कर रखती है पुलिस को घर में कुछ भी नहीं मिलता डेउन जब अबने friend से मिलती है तो उसकी friend उसे कहती है कि आप मैं थोड़े दिनों के लिए तुमसे मिलनी सकती वो अब डर रही है कि पुलिस उसे भी question कर सकते है डेउन को उसके professor ने बुलाया होता है जिस professor ने उसे letter of recommendation दिया है वो अब उसे बोल रहे है कि मेरी अब इज़र दाव पर है ये professor वे बहुत डरे हुए है डेउन के father ने professor को एक gift दिया था वो gift भी professor अब उसे वापस कर देते है professor डेउन को बहुत ही help करते थे तो father ने एक letter लिखा था जिसमें वो बहुत ही thankful थे और एक gift भी professor को दिया था डेउन रात में hospital में आती है उसके father अभी भी कोमा में ही है डेउन फिर रोरने लग जाती है वो कहती है कि आप कभी भी मत उठना यही सही होगा उसे पता नहीं कि आप वो क्या करेगी पर वो नहीं चाहती कि उसके father कभी भी conscious में आये इसके बाद हम देखते है डेउन से सब कुछ पुछताच कर रहे है डेउन को पता था कि उसके father murderer है पर वो पुलिस से चुपा रहे थे इस detective को ये बात पता है डेउन से सब कुछ सवाल हो पुछते है पर देउन सब चीज को मना कर देती है वो कहती है कि मेरे father murderer रही है detective उसे एक spot दिखा थे जहाँ पर छोटे बच्चे को मार दिया गया था देउन को बुरा लगता है पर अभी पी वो कुछ भी नहीं बोलती है जब डॉक्टर को ये बात पता चलती है तो देउन कोछ भी सच-सच बोलने रही तो डॉक्टर बहुत डिस्टब हो जाते है देउन के पास जाकर हो कहते है कि अगर मेरा बेटा जिन्दा होता तो तुम्हारी ही एज का होता इसके बाद देउन के father फिर से conscious में आ जाते है उनका voice sample लिया आ जाता है हॉस्पिटर के बाहर सब मीडिया विगरा होती है जल्दी से इस voice को testing के लिए भेजा जाता है जब इसे analyze हो करते है यह आवाज 15 साल पहले की थी इसे वज़े से match नहीं हो पाती अब देउन के father को वो arrest नहीं कर सकते यह सब देखकर डॉक्टर को बहुत ही सदमा लगता है यही पर वो बैट जाते है और रोने लग जाते है इसके बाद देउन और उसके father गाड़ी में बैटकर गर आने के लिए निकलते है यहाँ पर देउन ड्राइव कर रही होती है आज की रात last रात है इसके बाद इस case की कुछ भी investigation नहीं होगी क्योंकि यह case आज रात के बाद एकसपार होने वाली है देउन फिर अपने फादर को जिस spot पर छोटे बच्चे की लाश मिली थी वहाँ लेकर आती है देउन कहती है कि मुझे पता है कि आप ही murderer हो क्योंकि मुझे साब साब याद है कि आपने मुझे वा address लिखने के लिए बोला था वो spot पर आकर वो कहती है तुम ये सब कैसे कर सकते हो देउन कहती है कि मैं आपको police में नहीं देने वाली सिर्फ मुझे जानना है कि आपने सच्च में किया है या नहीं वो सिर्फ सच जानना चाती है देउन के father 12 बचने का wait करते यानि officially ये case अब expire हो जाती है इसके बाद ये हसने लग जाते है ये कहते है कि जब तक सब कुछ खतम नहीं हो जाता तब तक कुछ भी खतम नहीं होता कभी भी give up नहीं करना चाहिए यानि कि यही murderer है पर case expire होने से पहले कोई भी admit नहीं करना चाहते थे फादर कहते है कि आप सब कुछ ठीक हो जाएगा देउन कहती है कि अगर सर्चुज में तुम इंसान हो तो प्लीज माफी मांगो भगवान से माफी मांगो फादर कहते है कि मैंने सब कुछ तुमारे लिए ही किया है देउन बहुत ही disturb हो जाती है वो कहती है हमें हमारे पापों का प्रैस्शित करना ही पड़ेगा अपने फादर का हाथ पकड़ती है वो कहती है कि यहाँ से हम suicide कर लेते हैं हम अब जी नहीं सकते हैं फादर मानते नहीं उसे गाड़ी में बिठा कर घर लेकर जाना चाते हैं यह सब जब चल रहा है तो इसी spot पे हमें दीखता है कि डॉक्टर इन दोनों पर नजर रख रहे हैं डॉक्टर को अब अपने सन का बदला लेना है जब फादर गाड़ी में बेट जाते हैं तो डॉक्टर जोर से आते हैं और अपनी गाड़ी उनकी गाड़ी से टकरा देते हैं फादर और डॉक्टर यह दोनों उचाईस से गिर कर पानी में गिर जाते हैं देवन भी इसमें जरा इंजूर हो जाती है नेज़े पुलिस इंवेस्टिकेशन चलती है और फादर और डॉक्टर ये दोनों मर चुके है पुलिस से जब क्वेश्चन पुछा जाता है तो पुलिस कहते है अब ये केस खतम हो चुकी है इस पर कोई भी इंक्वारी वो करने नहीं वाले है देउन होस्पिटल में है और वो शायद कभी भी चल नहीं पाएगी पुलिस जब देउन को देखने के लिए आते है तो कहते है कि अब अपने फादर का प्राइस चित ये पेटी करेगी इसके बाद नेक सिन में हमें शीन दिखता है अपनी सिस्टर से वो बात कर रहा है उसकी सिस्टर उसे सब को सच्चा ही बता देती है Shinn के मदर और फादर इन्हें कभी भी बच्चा नहीं हो रहा था फादर बहुत disturbed हो गये और एक दिन उन्हेंने हॉस्पिटार से बच्चा चुरा लिया यही बच्चा Dayun थी मदर यह accept नहीं कर पाए उसने फादर को समझने के कोशिश की पर ये समझने ये फादर के साथ रह नहीं सकती थी इसी वज़े से फादर को छोड़ कर ये चली के देवन की एक्चुल मदर का नाम इसे पता है ये सब वो शिन को बता देती है चिन भी देवन की एक्चुल मदर को कौल लगाता है और देवन कहा है ये बता देता है इसके बा याने कि देवन के फादर को भी ब्लैकमेल करने लग गया देवन के फादर ने किन्पिंग से जो भी सब पेसे कमाए थे ये सब उनने शिन को दे दिये देवन के फादर फिर साइकोपैद की तरह देवन से प्यार करने लग गये अब इस movie में जब देवन को सब कुछ पता चला तो हमेशा से conflict में थी क्योंकि उसके father एक अलगी character थे हमेशा से उसका care करते थे उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि उसके father भी ये सब कर सकते है जब उसे पता भी चल गया था तब भी अपने father को ही protect कर रही थी उसके मन में अभी भी उसे लग रहा था कि उसके father ये नहीं कर सकते अपने father का जब उसे असली रूप पता चला तब उसे पता था यो जीनी पाएगी उसका accident हुआ और वो unconscious है पर last में हमें दिखता है कि उसके आखे खुल जाती है सब कुछ बुरा ही हुआ है पर जीनी की थोड़ी सी उमीद उसे आ जाती है यही आज की वीडियो हम खतम करते है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी इस तरह की मुविज लेकर आते रहत हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकन दबने में मत भूले अम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुवी साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे